हे गाइस, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bound to education में। मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इस नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में jssc pgt, jssc technical chemistry से संबंधित most important chapter chemical bonding से संबंधित ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को देखेंगे, जो कि आपके आने वाली परीक्षा के लिए बहुत अधिक महत्वपूर्ण होने वाले हैं। आज के इस वीडियो से आप गारंटी लेकर के चलिए कि एक दो क्वेश्चन आपके परीक्षा में अवश्य ही बनेंगे। मैं हर एक क्वेश्चन को एक्सप्लेन करते हुए चलूँगा और साथ में मैं आपको हर एक क्वेश्चन में पाँच सेकंड का टाइम दे दूंगा, जिससे आपका मॉक टेस्ट भी हो जाएगा और आपका खुद के अंदर कॉन्फिडेंस भी आएगा। क्योंकि अभी पढ़ने का समय ख़त्म हो गया है, अभी समय है अधिक से अधिक मॉक टेस्ट लगाने का। मैं बार बार कहता हूँ कि परीक्षा का डेट दे दिया गया है और आपका एडमिट कार्ड भी जारी कर दिया गया है jssc pgt के स्टूडेंट के लिए। तो अधिक से अधिक आप प्रैक्टिस सेट को लगाने का प्रयास करें, अधिक से अधिक मॉक टेस्ट देने का प्रयास करें। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। अगर आप चैनल पे नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर दे। अगर आपने वीडियो को देखना शुरू कर चुका है लेकिन फिर भी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इसे ज़रूर लाइक कर दे। आपके लाइक से ही हमें पता चलता है कि किस प्रकार के वीडियोस आपको प्रोवाइड करवाए जाएँ। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं और आते हैं आज के क्वेश्चन नंबर वन पे। तो आज के इस वीडियो का पहला क्वेश्चन है, the correct statement for the molecule C S I three minus is. एक मॉलिक्यूल दिया गया है C S I three minus, इससे संबंधित कुछ ऑप्शंस दिए गए हैं, आपको बताना है कि कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट है। ऑप्शन है it is a covalent molecule, it contains C S three plus and I minus ion, it contains C S plus and I three minus ion, या फिर लास्ट ऑप्शन है it contains C S plus I minus ion and lattice I two molecule. चलिए क्वेश्चन नंबर वन का करेक्ट आंसर आप खुद से देने का प्रयास करेंगे, आप अपना उत्तर कमेंट करके लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर वन में हम लोग का क्वेश्चन है कि एक मॉलिक्यूल दिया गया है C S I three minus और इससे संबंधित कुछ ऑप्शंस दिए गए हैं, उनमें से बताना है कि कौन सा ऑप्शन ऐसा है जो कि सही होगा। पहला ऑप्शन देखते हैं, it is a covalent compound. Covalent compound तो हो ही नहीं सकता क्योंकि आप देखकर ही समझ गए होंगे C S I three minus क्या है, आयोनिक कंपाउंड है, तो ये तो गलत हो गया। दूसरा ऑप्शन है it contains C S three plus and I minus ion, और यहाँ पे सी एस का ऑक्सीडेशन स्टेट थ्री प्लस हो ही नहीं सकता है, तो ये भी आपका गलत हो जाएगा। ऑप्शन सी देखते हैं, it contains C S plus and I three minus, तो ये ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जिसमें ये C S I three minus क्या है, एक आयोनिक कंपाउंड है जो कि C S plus and I three minus से बना है। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। Question number two, M G two plus O minus is formed when ionization energy of M G is low. Option B है electron affinity of oxygen is low, ionization energy of oxygen is low, या फिर लास्ट ऑप्शन है ionization energy of M G is high. चलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दीजिए, क्वेश्चन नंबर टू।
क्वेश्चन नंबर टू का करेक्ट आंसर हो जाएगा option A, ionization energy of Mg is low. इसमें और एक कंडीशन होगा, ऑक्सीजन के लिए तो कुछ कंडीशन दिया ही नहीं गया है, मेरे ख्याल से ऑप्शन थोड़ा सा आधा अधूरा है, सही है लेकिन आधा अधूरा है, ठीक है। इसमें और थोड़ा सा ऐड होगा कि oxygen have high electron affinity, ionization of Mg is low, Mg का आयोनाइजेशन लो होना चाहिए। और यहाँ पे ऑक्सीजन के लिए कुछ नहीं कहा गया है, ऑक्सीजन के लिए आप थोड़ा सा ऐड कर लीजिएगा, मेरे ख्याल से ऑप्शन में थोड़ा सा मिस्टेक है, आधा सही है आधा इसका नहीं दिया गया है। ऑक्सीजन का इलेक्ट्रॉन एफिनिटी हाई होना चाहिए, ठीक है, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी हाई होगा तभी ओ टू माइनस फॉर्म होगा। तो यहाँ पे M G two plus O two minus कब फॉर्म होगा, ionization energy of M G is low and electron affinity of oxygen is high, ठीक है। आयोनाइजेशन एनर्जी क्या है, व्हाट इज आयोनाइजेशन एनर्जी और ionization enthalpy? It is minimum energy required to remove the most loosely held electron from the isolated neutral gaseous atom. ये चीज़ हम लोगों ने पढ़ा था आपका पीरियोडिक प्रॉपर्टीज में, ठीक है। आयोनाइजेशन एनर्जी क्या है, लास्ट जो सेल होता है उसमें इलेक्ट्रॉन को निकालने में जितना आपको ऊर्जा देना पड़ता है उसी को आयोनाइजेशन एनर्जी कहते हैं। और इलेक्ट्रॉन एफिनिटी किसे कहते हैं, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी या फिर इलेक्ट्रॉन एफिनिटी हम लोग उसे कहते हैं कि लास्ट सेल में इलेक्ट्रॉन को ऐड करने के लिए जितना एनर्जी चाहिए उसको इलेक्ट्रॉन एफिनिटी कहते हैं। तो एम जी टू प्लस तभी फॉर्म होगा जब एम जी का आयोनाइजेशन एनर्जी कम होगा, तभी तो आप इलेक्ट्रॉन एम जी का निकल सक-, निकाल सकते हैं। आयोनाइजेशन एनर्जी अधिक होगा तो इलेक्ट्रॉन निकलेगा ही नहीं और M G two plus form ही नहीं होगा, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option A, ionization energy of Mg is low. साथ में थोड़ा सा ऐड कर लीजिएगा इसमें electron affinity of oxygen is high, electron affinity of oxygen high होना चाहिए तभी ओ टू माइनस फॉर्म होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, question number three, solubility of K C L is maximum. K C L का सोल्यूबिलिटी मैक्सिमम किसमें होगा? आपका पहला ऑप्शन में कोई एल्कोहल दिया गया है, उसके बाद C H three O C H three दिया गया है, H two O C H three C double O H. चलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दीजिए, बहुत ही अधिक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसी प्रकार का क्वेश्चन आपका लैब असिस्टेंट में भी पूछा गया था, तो आपके आने वाले क्वेश्चन जो भी एग्जाम है उसके क्वेश्चंस के लिए ये इंपॉर्टेंट है, चाहे वो टेक्निकल हो या फिर पीजीटी हो, इसी लेवल का क्वेश्चन आपका रहेगा। क्वेश्चन नंबर थ्री का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी एच टू ओ, ठीक है। Solubility of K C L is maximum, K C L का सोल्यूबिलिटी मैक्सिमम किसमें होगा? एच टू ओ में होगा, क्योंकि के सी एल एक आयोनिक सॉलिड है, ठीक है, जहाँ पे के प्लस और सी एल माइनस आपको ऑटोमेटिक यहाँ पे नजर आ रहा होगा। आ, ये कैसा सॉलिड है? ये आयोनिक सॉलिड है। और वाटर क्या होता है? ये पोलर सॉल्वेंट होता है, और जो भी आयोनिक सॉलिड होते हैं वो पोलर सॉल्वेंट में अधिक घुलनशील होते हैं, ठीक है, क्योंकि पोलर सॉल्वेंट का high value of dielectric constant है। ये भी आप लोगों ने पढ़ा होगा ग्रेजुएशन में कि जो भी पोलर सॉल्वेंट होते हैं उसका जो डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट है उसका वैल्यू अधिक होता है, जिसके कारण जो भी आयोनिक सॉलिड होते हैं इसमें अच्छी तरीके से घुलते हैं, इन कंपेरिजन टू अल्कोहल हो गया या फिर इथर या फिर एसिटिक एसिड।
उनसे अधिक घुलते हैं एच टू ओ में। तो याद रखेंगे solubility of K C L is maximum in H two O, option C आपका करेक्ट आंसर होगा। रीज़न भी याद रखिएगा, रीज़न भी याद रखेंगे तो उसी टाइप का अगर कुछ क्वेश्चन आ जाता है तो आप उसको सही करके आ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है Lewis structure of M G C L two and A L two O three, ये भी इंपॉर्टेंट है, लुईस स्ट्रक्चर से क्वेश्चन बनता है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर दीजिए, Lewis structure of M G C L two and A L two O three. तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बताने से पहले एक एक ऑप्शन को हम लोग देखते हैं, तभी पता चल जाएगा कि कौन सा लुईस स्ट्रक्चर करेक्ट है। तो सबसे पहला लुईस स्ट्रक्चर देखते हैं, तो यहाँ सी एल क्लोरीन का वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना होता है, लास्ट में सात इलेक्ट्रॉन होता है, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है। एम जी भी इधर ठीक है, इधर क्लोरीन में एक आपका इलेक्ट्रॉन कम हो गया है, ठीक है। यहाँ पे देख पा रहे होंगे एक इलेक्ट्रॉन कम हो गया है, यहाँ पे अगर एक इलेक्ट्रॉन दिया रहता तो इसका लुईस स्ट्रक्चर सही हो जाता। तो पहला वाला ही गलत हो गया, मतलब पूरा ही ऑप्शन गलत है। नेक्स्ट ऑप्शन भी इस प्रकार तक का तो लुईस स्ट्रक्चर होता ही नहीं है, तो आपका इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बोथ आर इनकरेक्ट, मतलब ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, नन ऑफ दीज, ठीक है, none of the above option D आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मैं बता देता हूँ, चलिए लुईस स्ट्रक्चर कैसा होता है। M G C L two का तो ठीक था, यहाँ पे अगर एक इलेक्ट्रॉन रहता तो इसका जो लुईस स्ट्रक्चर है वो ठीक हो जाता। A L two O three इसका लुईस स्ट्रक्चर थोड़ा डिफरेंट बनेगा, ठीक है, थोड़ा सा मैं दिखा देता हूँ इसको। A L two O three का जैसे कि दो टो ए एल है, A L A L, L का कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, दो आठ दस, उसके बाद तीन तेरह, तो लास्ट में इसका कॉन्फ़िगरेशन जो बैलेंस इलेक्ट्रॉन है वो तीन है। ए एल का कॉन्फ़िगरेशन अगर करेंगे तो लास्ट इलेक्ट्रॉन कितना है, तीन है, तो तीन इलेक्ट्रॉन इधर बना देते हैं, थोड़ा सा मैं इसे बड़ा कर देता हूँ, तीन इलेक्ट्रॉन यहाँ पे बन गया। उसके बाद हम लोग का ओ थ्री है, ऑक्सीजन ऑक्सीजन ऑक्सीजन, तीन तो ऑक्सीजन है, और ऑक्सीजन का वैलेंसी कितना होता है, सिक्स होता है, एक दो तीन चार पाँच छः, उसी प्रकार इसका भी बना दीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः, अच्छे से आप कॉपी में बना दीजिएगा। और यहाँ का दो आपका चला जाएगा इस ऑक्सीजन के पास, एक बच रहा है इसके पास चला जाएगा, इसका दो चला जाएगा इसके पास, और एक बच रहा है इसके पास जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार का लुईस स्ट्रक्चर बनेगा A L two O three. Copy में थोड़ा सा अच्छे से वैलेंसी निकाल करके बनाइएगा तो समझ में आ जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, नन ऑफ द एबव, कोई भी आपका ऑप्शन करेक्ट नहीं है, तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं, question number five, Lewis structure of the element M and Z are shown below. Element M and Z का आपका लुईस स्ट्रक्चर दिया गया है नीचे, आपको बताना है कि कौन सा कंपाउंड फॉर्म्ड होगा। पहला कंपाउंड है M five Z three, M two Z three, M Z या फिर M Z three. Question number five का करेक्ट आंसर चलिए सभी को ही देंगे।
तो इसमें दिमाग लगाने की ज़रूरत ही नहीं है, एक तो एम है एक तो जेड है, मतलब एम जेड ही बनेगा। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, different kind of bonds and interactions present within C U S O four dot five H two O they can be. यहाँ पे एक क्वेश्चन दिया गया है C U S O four dot five H two, इसमें कौन कौन सा बॉन्ड या फिर कौन कौन सा इंटरेक्शन होगा। चलिए नीचे पढ़ते हैं। सिग्मा बॉन्ड है, पाई बॉन्ड है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, hydrogen bond due to dipole dipole interaction है, या फिर लास्ट ऑप्शन है hydrogen bond due to ion dipole interactions. तो इसमें बताइए कौन कौन सा करेक्ट होगा। चलिए मैं टाइमर ऑन कर देता हूँ। C U S O four H two O, sigma bond तो होगा, एच टू ओ है उसमें ही सिग्मा, सिग्मा बॉन्ड है, पाई बॉन्ड भी होगा, कोऑर्डिनेट बॉन्ड भी होगा सी यू एस ओ फोर में, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन भी यहाँ पे मौजूद है, hydrogen bond due to dipole dipole moment ये भी होगा एच टू ओ और सी यू एस ओ फोर के बीच में, hydrogen bond due to ion dipole interaction ये भी होगा। तो मेरे ख्याल से सारा ऑप्शन सही होना चाहिए। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑल ऑफ दिस, ठीक है, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स का करेक्ट आंसर याद रखेंगे option D all of these, इसमें पाई बॉन्ड भी है, सिग्मा बॉन्ड भी है, coordinate bond, electrostatic force of attraction, hydrogen bond due to dipole dipole interaction and last option hydrogen bond due to ion dipole interaction, मतलब सभी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स का option D all of these. चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, question number seven. Next question है कंसीडर द फॉलोइंग कंपाउंड। कुछ कुछ कंपाउंड दिए गए हैं, ठीक है, इसमें बताना है कि कौन सा आयोनिक, कोवेलेंट एंड कोऑर्डिनेट तीनों ही प्रकार का नेचर शो करता है। चलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दीजिए। K four F E C N whole six या फिर N H four C L या फिर आपका ऑप्शन थ्री है H two S O four या फिर लास्ट है एन आई सी ओ फोर। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option B all, all except four, all except four. इसमें तीनों ही आपका ionic, covalent and coordinate show करेगा, K four F E C N six भी, N H four C L भी और एच टू ओ भी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा all except four, option B आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं question number eight, out of the following maximum covalent nature is in. Maximum covalent nature किसमें होगा, N A F, M G O, A L N या फिर एस आई सी। चलिए इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इसका करेक्ट आंसर दीजिए। अगर पीरियोडिक प्रॉपर्टीज वाला जो मैंने चैप्टर करवाया था ध्यानपूर्वक अगर आपने देखा है तो ऑब्वियस सा बात है, एकदम आसान सा क्वेश्चन आपको लग सकता है ये।
तो यहाँ पे डायरेक्टली फजान्स रूल काम करेगा, ठीक है। Out of the following maximum covalent nature आपको यहाँ पे बताया गया है। तो यहाँ पे फजान्स रूल ये आपने पढ़ा होगा कि फजान्स रूल में क्या पढ़ा होगा कि smaller the size of the cation, cation का साइज स्मॉलर होता है और larger the size of the anion, cation का साइज स्मॉल और एनायन का साइज अगर लार्जर होगा तो उसमें पोलराइजिंग पावर भी अधिक होगा और उसमें कोवेलेंट कैरेक्टर भी अधिक होगा, ठीक है। ये चीज़ फजान्स रूल में आप लोगों ने पढ़ा होगा, तो उस हिसाब से क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी एस आई सी, ठीक है, एस आई सी, क्योंकि एस आई का साइज स्मॉलर है। आगे बढ़ते जाएंगे, जैसे कि आप पीरियोडिक टेबल देख रहे हैं, अगर इमेजिन, इमेजिन कीजिए लेफ्ट से राइट की ओर आगे बढ़ेंगे तो एन ए सबसे पहले आता है, उसके बाद एम जी, उसके बाद ए एल, उसके बाद एस आई सबसे आपका राइट साइड में आता है, तो इसका साइज एकदम कम हो जाएगा। तो यहाँ पे फजान्स रूल लगा करके भी आप इसे ये कर सकते हैं, मैक्सिमम यहाँ पे कोवेलेंट नेचर एस आई सी में दर्शाएगा ऑप्शन डी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है arrange N A C L, M G C L two, A L C L three, S I C L four in increasing solubility in ether. Non polar solvent में आपको घोलना है N A C L, M G C L two, A L C L two, S I C L four. तो इसमें आपको बताना है इंक्रीजिंग सॉल्युबिलिटी। चलिए इसका करेक्ट आंसर दीजिए क्वेश्चन नंबर नाइन का। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है। एन ए सी एल का सॉल्युबिलिटी कम होगा, फिर से वही लेफ्ट से राइट की ओर जाएंगे तो साइज घटता है और उसका सॉल्युबिलिटी भी बढ़ते जाता है। तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एन ए सी एल का सबसे कम सॉल्युबिलिटी होगा, उसके बाद एम जी सी एल टू का होगा, उसके बाद A L C L three का होगा, उसके बाद S I C L four का सॉल्युबिलिटी सबसे अधिक होगा नॉन पोलर सॉल्वेंट में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन है covalent nature of N A F, N A two O and N A three N is increasing order. N A F, N A two O and N A three N, इनको इंक्रीजिंग ऑर्डर में आपको अरेंज करना है। चलिए कौन सा करेक्ट आंसर होगा बताइए क्वेश्चन नंबर टेन का। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कोवेलेंट नेचर आपका N A F, N A two O and N A three N. तो सबसे अधिक कोवेलेंट नेचर किसका होगा, इसमें एन ए थ्री एन का सबसे अधिक कोवेलेंट नेचर होगा, उसके बाद आपका एन ए टू आएगा, एन ए एफ आएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, क्योंकि इंक्रीजिंग ऑर्डर में पूछा गया था। तो सबसे कम एन ए एफ का हो रहा है, उसके बाद N A two O, N A three N, तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है solubility of C U S, Z N S and N A two S in water in order. तो सॉल्युबिलिटी इसका ये करना है, फाइंड करना है। ऊपर जैसे आपने पता लगाया था उसी प्रकार ये भी होगा, सेम क्वेश्चन है लगभग। क्वेश्चन नंबर इलेवन का करेक्ट आंसर देंगे।
तो इसमें सॉल्युबिलिटी ऑफ वाटर, तो क्वेश्चन नंबर 11 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सबसे कम सॉल्युबिलिटी आपका एन ए टू एस का होगा, उसके बाद आपका सी यू एस का, उसके बाद जेड एन एस का। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं, question number 12, which pair is not in correct order of lattice energy. Lattice energy से संबंधित क्वेश्चन है, चलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दीजिए, कौन सा करेक्ट ऑर्डर में नहीं है। Which pair is not in the correct order of lattice energy. K C L is less than M G O, A L N is greater than M G O, option C है B E C O three is greater than M G C O three, या फिर लास्ट ऑप्शन है B E C O three is equal to M G C O three. इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दीजिए। तो लेटिस एनर्जी के बारे में आप सभी ने पढ़ा होगा कि energy required to convert one mole, one mole of ionic solid को, अ, इन गैसियस आयोनिक कॉन्स्टिट्यूएंट में बदलने के लिए जो एनर्जी की आवश्यकता होती है उसे हम लोग, अ, लेटिस एनर्जी कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सा करेक्ट आंसर होगा ये आपको बताना है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा option D, B E C O three M G C O three, क्योंकि ऑप्शन सी करेक्ट है अर्थात कि ऑप्शन डी ये रॉन्ग हो जाएगा, क्योंकि सी ओ थ्री माइनस यहाँ पे देखिएगा तो ये लार्ज एनायन है, C O three large anion है, तो यहाँ पे आपका फैक्टर क्या एम जी और बी पे डिपेंड करेगा। तो बी ई टू प्लस यहाँ पे क्या होगा, B E two plus small lattice structure है, तो इसमें लेटिस स्मॉल है तो जिसके कारण लेटिस स्ट्रक्चर में ये अच्छा फिट होगा, तो इसका एनर्जी सबसे अधिक होगा और इसका एनर्जी कम होगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, क्योंकि ऑप्शन सी अगर सही है तो आपका रॉन्ग क्या होगा, ऑप्शन डी हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option D, B E C O three is equal to M G C O three, option D आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 13, most stable compound is, कौन सा स्टेबल कंपाउंड होगा सबसे अधिक, L I F, L I C L या फिर ऑप्शन सी है एल आई बी आर या फिर ऑप्शन डी है L I I. Most stable compound कौन सा है ये आपको बताना है क्वेश्चन नंबर 13। तो क्वेश्चन नंबर 13 का करेक्ट आंसर हो जाएगा option A L I F. L I सब में बराबर है तो इसका स्टेबिलिटी, अम, जो यहाँ पे एफ सी एल या फिर बी आर पर डिपेंड करेगा। तो यहाँ पे हाईएस्ट इंथैल्पी स्मॉलेस्ट साइज में होता है, तो एफ सबसे स्मॉलेस्ट साइज है, जिस क्योंकि आप पीरियोडिक टेबल में दिखेंगे तो फ्लोरीन ऊपर आता है, उसके बाद क्लोरीन, उसके बाद ब्रोमीन, उसके बाद आयोडीन, ठीक है। तो एफ का स्मॉलर साइज है जिसके कारण हाईएस्ट इंथैल्पी होगा और इसमें स्टेबिलिटी भी अधिक होगा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option A, L I F is most stable. Next question है out of the following ions which pair will make the compound most covalent. कौन सा पेयर, पेयर आपका मोस्ट कोवेलेंट कंपाउंड शो करेगा। क्वेश्चन नंबर 14 का करेक्ट आंसर दीजिए।
तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा option D S I four plus C four minus. ये जो कंपाउंड है इसमें आपका most stable most covalent compound show करेगा। ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा S I four plus and C four minus. Next question है aqueous solution of a mixture containing L I C L, C U C L, N A C L and A L C L three, this is shaken with ether, what is और are left in water. L I C L, N A C L, option B है N A C L, A L C L three, only C U C L, only N A C L. इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दीजिए क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन में पूछा गया है aqueous solution of a mixture containing L I C L, C U C L, N A C L and A L C L three, this is shaken with ether, what is और are left in water. Water में क्या बचेगा? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा option D only N A C L, only N A C L बचेगा। ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। आज हम लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट 15 क्वेश्चंस को देखें। इस चैप्टर में और भी आगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसको हम लोग आगे के क्लास में कंटिन्यू करेंगे। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे जरूर सब्सक्राइब कर दे। अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो इसे जरूर लाइक कर दे, क्योंकि आपके लाइक से ही हमें पता चलता है कि किस प्रकार के वीडियोस आपको प्रोवाइड करवाए जाएं। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगता हो तो आप लाइक कर सकते हैं। किसी प्रकार का सजेशन या फिर कुछ आपको पूछना है तो कमेंट में कमेंट करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद। अगले वीडियो में हम लोग फिर मिलते हैं। आप लोग का एडमिट कार्ड डाउनलोड हो रहा है पीजीटी के स्टूडेंट का, तो एडमिट कार्ड जा कर के J S S C dot N I C dot in में जा कर के एडमिट कार्ड का सेक्शन है, वहाँ पे जा कर के आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। और ये जो मैं बुक से पढ़ा रहा हूँ ये अरिहंत का बुक है, आप जा कर के अरिहंत का बुक ले सकते हैं या फिर पीडीएफ चाहिए तो मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम आईडी का लिंक मिल जाएगा, at the rate bound to education, at the rate bound to education, at the rate bound to education. या फिर आप WhatsApp में भी मैसेज कर सकते हैं, WhatsApp नंबर भी मिल जाएगा। ओनली थर्टी रुपीज़ लगेंगे। मैं आपको इस बुक का पीडीएफ प्रोवाइड करवा दूंगा अगर आपके पास नहीं है तो। तो चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में हम लोग फिर मिलते हैं।